Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर थ्री है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था यांगसुन को कीते की ही कंपनी का एक पोस्टर मिलता है कि उसकी कंपनी एक कंपटीशन कराने वाली है और यांगसुन उस पोस्टर को संभाल करके रख लेती है। अब बॉबी यांगसुन की दोस्त बन गई थी, इसीलिए वो स्कूल में लग रही टेलीफोन लाइन में सबसे पहले यांगसुन की बात उसकी दादी से करा देती है। यांगसुन की दादी उससे कहती हैं कि आज मैं सियोल आ रही हूँ तुमसे मिलने के लिए। यांगसुन उनसे मना भी करती है कि उसके पास टाइम नहीं है और वैसे भी उनकी तबीयत भी ठीक नहीं है, तो वो यहाँ आकर के क्या करेंगी। यांगसुन ने तो मना कर दिया था मगर दादी नहीं मानती हैं। तो वहीं दूसरी तरफ यांगसुन के ये चालू मम्मी डैडी कीते के घर में घुस जाते हैं चोर तरीके से उसका ताला खोल करके, और घर के अंदर जाने के बाद अंकल जी आंटी से कहते हैं ये हमारी बेटी का ही घर है, मजे करो। तो दूसरी तरफ कीते मिस्टर ओ के बुलाने पे उनके साथ लंच करने के लिए गया था और यहाँ पे वो कीते को मिस मून के खिलाफ खड़े करने की कोशिश में थे ताकि वो सीईओ बनने की अब कोशिश करे। खैर कीते फिलहाल इनकी बात को सीरियसली नहीं लेता है और जब वो यहाँ से जा रहा था तब नाही फिर से उसके पीछे आ जाती है। नाही की हरकतों से वो सच में फ्रस्ट्रेट हो चुका था। नाही तो उसके साथ घर तक आ चुकी थी। वहीं यांगसुन भी भागी दौड़ी जैसे तैसे घर तक पहुंचती है और तब कीते को उसे टीज करने का मौका मिल जाता है। वो उससे कहता है कि तुमने टाइम देखा है, तुमने एक बजे आने की बात की थी। तब यांगसुन कहती है जैसे ही क्लास खत्म हुई वो तुरंत यहाँ आ चुकी हैं। मगर कीते तो उसे एक वार्निंग दे देता है। इन्हें ऐसे बात करता देख कर कि ना ही वो जेलस होती है और यांगसुन से कहती है तुमने कैसे अपना घर समझ के रखा है, कभी भी आओगी और कभी भी जाओगी। तो वहीं अंदर यांगसुन के मॉम डैड वो तो अलग ही एक जासूस वाला दिमाग लगाते हैं। पहले ही घर को अपना समझ बैठे थे, ऊपर से अब घर में तलाशी करने लगते हैं कि ज़रूर कहीं बहुत सारा पैसा छुपा है और इसी चक्कर में कीते के मॉम डैड का फ्रेम तोड़ देते हैं। अंदर से आवाज़ आती है तो ये सभी लोग अंदर भागते हैं। कीते को तो ये लोग चोर लगते हैं, लेकिन तभी यांगसुन मॉम डैड चिल्लाती है और पूछती है आप यहाँ कैसे आए। कीते और नाही भी जान के ये हैरान होते हैं। तभी नाही किचन में जाके कहती है ओपा इन्होंने तो आपके घर से चुरा के खाना भी खाया है। मगर जैसे ही कीते की नज़र उस फोटो फ्रेम पे पड़ती है फिर तो वो गुस्से में पागल हो जाता है और इन्हें घर से निकालने लगता है। और तब नाही यांगसुन से कहती है जैसे माँ बाप वैसी बेटी, अब तुम अपने धोखेबाज माँ बाप को यहाँ पे भी ले आई। खैर यांगसुन को भी उसके पेरेंट्स के ऊपर गुस्सा आ रही थी और फिर वो भी उनके पास जाकर के कहती है आप ऐसी हरकतें क्यों कर रहे हैं, क्या आप चाहते हैं कि हमारे बीच में जो ये रिश्ता है मैं इसे ख़त्म कर दूं। वो अपने पेरेंट्स से रिश्ता ख़त्म कर देती है और कहती है कि आज तक मैं चाहती थी कि हम चारों साथ में रहें, लेकिन अब मैं और मेरी दादी ही सिर्फ साथ में रहेंगे। तो वहीं कीते अंदर जाके उसके मॉम डैड की फ़ोटो को ठीक करने लगता है और नाही जब उसकी मदद कराती है तो वो नाही को दूर रहने के लिए कहता है।
नाही उससे कहती है कि मुझ पर गुस्सा क्यों कर रहे हो, गुस्सा तो उस यांगसुन पे करना चाहिए क्योंकि उसके पेरेंट्स की वजह से ये सब कुछ हुआ है। खैर नाही गुस्से में बाहर जाती है और यांगसुन से कहती है अब अंदर आने की हिम्मत भी कैसे हो रही है तुम्हारी, तुम्हें तो यहाँ से चले ही जाना चाहिए क्योंकि तुम सच में मेरे लिए एक सिर दर्द बन चुकी हो। खैर यांगसुन अब अंदर जाती है तब वो कीते के मॉम डैड की फोटो देखती है। उनके हाथ में जो रिंग थी वो देख करके पहचान जाती है कि कीते उन अंगूठियों के लिए इतना चिंता था तो ये तो उसके मॉम डैड का फोटो फ्रेम है। वो अंदर जा कर के कीते से उसके मॉम डैड की तरफ से माफ़ी मांगती है। वो कहती है मैं समझ सकती हूँ वो आपके पेरेंट्स की फ़ोटो है और आपको कितनी तकलीफ हुई होगी। कीते कहता है भला तुम कैसे समझ सकती हो। यांगसुन कहती है मैं जानती हूँ फिलहाल आप गुस्से में हैं और बात करना नहीं चाहते हैं, तो अभी मैं यहाँ से चली जाती हूँ और फोटो फ्रेम वापस से सही करा करके ले आऊंगी। मगर कीते कहता है उसे हाथ लगाने की भी जरूरत नहीं है, लेकिन यांगसुन तो फोटो फ्रेम ठीक कराने के लिए ले जाती है। तो दूसरी तरफ यांगसुन की दादी शहर आ गई थी और वो नाही के घर पहुंचती हैं क्योंकि फिलहाल यांगसुन यहाँ पे नहीं थी और नाही से वो यांगसुन के बारे में पूछने लगती हैं, जिससे नाही गुस्से में आ जाती है और वहाँ से उन्हें साइड करके जाने लगती है। मगर इस चक्कर में ही दादी नीचे गिर गई थी। वो तो आंटी इंसुंग आकर के दादी को संभालती हैं। तो इधर ना ही वो यांगसुन से इतनी ज़्यादा जेलस थी कि वो बहुत गुस्से में थी और उसने जुनते को बुलाया था ड्राइविंग सिखाने के लिए, लेकिन अकेले ही ड्राइव करने के लिए निकल जाती है। अब चलानी तो ढंग से आ नहीं रही थी। इधर दादी वो कीते के घर के बाहर बैठे हुए अब यांगसुन के आने का इंतजार कर रही थी, लेकिन उससे पहले ही ना ही अपनी खराब ड्राइविंग के चलते दादी से जा करके ठुक जाती है। इसके बाद ये बहुत घबरा गई थी। तो वहीं जुनते ने भी ये सब कुछ देख लिया था। थोड़ी देर बाद जब कीते घर से बाहर निकलता है तो वो एक दादी को रोड पे बेहोश देखता है। अब जाकर के जब उन्हें उठाने लगता है तो वो पहचान जाता है कि ये तो यांगसुन की दादी हैं। वो तुरंत उन्हें हॉस्पिटल लेके जाता है। तो दूसरी तरफ नाही घबराई हुई थी कि ये उसके हाथों क्या हो गया। तो वहीं जुनते नाही के पास जाकर के उससे कहता है कैसे क्यों बैठी हो। वो उसके सामने नहीं दिखा था कि उसने कुछ भी देखा है, बल्कि नाही से कहता है कि घबराने की क्या बात है, अब से ड्राइविंग मैं कर लूंगा। और इनडायरेक्टली वो नाही को अपनी गलती छुपा करके कॉन्फिडेंट रहने के लिए कह रहा था। दूसरी तरफ यांगसुन जब नाही के घर पहुंचती है तो उसे पता चल गया था कि ज़रूर उसकी दादी आई हैं। वो देखती है कि उसकी दादी का सामान भी रखा हुआ है, मगर मिस इंसुंग उसे बताती हैं तुम्हें तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, तुम्हारी दादी का एक्सीडेंट हुआ था, मिस्टर कीते ने उन्हें देख लिया था और वो उन्हें हॉस्पिटल ले गए हैं। जब यांगसुन को पता चलता है कि कंडीशन बहुत सीरियस है तो वो घबराने लगती है। तब मिस इंसुंग कहती हैं अगर वो बदतमीज ना ही उनसे यहाँ से जाने के लिए ना कहती तो शायद इतना कुछ ना होता। अब तो यांगसुन को नाही के ऊपर गुस्सा चढ़ने लगती है और जैसे ही वो बाहर निकलती है नाही वापस आ रही थी तो वो नाही से पकड़ के पूछने लगती है कि आखिर तुमने मेरी दादी से ऐसा क्या कहा, उनकी ये हालत सिर्फ तुम्हारी वजह से है। नाही तो घबराने लगती है कि कहीं इस एक्सीडेंट के बारे में पता तो नहीं चल गया है, मगर नाही कॉन्फिडेंटली कहती है कि मुझे क्या पता कि तुम्हारी दादी के साथ क्या हुआ है, मैं तो पूरी टाइम जुनते उपा के साथ थी। मगर यांगसुन कह रही थी कि तुम झूठी हो, एक नंबर की झूठी। और तभी पीछे से कीते भी यहाँ पे आ गया था। इधर यांगसुन नाही से कहती है कि तुम एक खूनी हो। तब नाही उसे एक थप्पड़ मारती है। वो दूसरा थप्पड़ मारने जा रही थी मगर कीते उसका हाथ रोक करके झटक देता है और उससे कहता है आखिर ये कर क्या रही हो तुम।
फिर वो यांगसन को रोता देख उसका हाथ पकड़ के उसे वहाँ से ले जाता है। तो नाही भी घबराते हुए परेशान अपने रूम में ही चली जाती है। वो अपनी गलतियों का एहसास करे उससे पहले ही जुनते उसे गलत सलाह देने के लिए वहाँ पहुँच चुका था। इधर कीते पूरे रास्ते परेशान था क्योंकि उसे पता था कि यांगसन की दादी अब नहीं रही हैं। वो परेशानी से यांगसन को देखता है जब वो अपनी दादी को आखिरी बार देख रही थी। चुनते भी इस फीलिंग को महसूस कर सकता था क्योंकि जब उसके मॉम डैड मरे थे तो वो भी अकेला था। वो यांगसुन को रोकता है, उसे संभालने की कोशिश करता है, उससे कहता है कि मुझे भी पता है कि तुम कैसा फील कर रही हो, मगर यांगसुन कहती है कि तुम सबके सब एक जैसे हो। अगर तुम मेरे सामने वो शर्त नहीं रखते कि मुझे एक बजे ठीक घर पहुंचना है तो मैं अपनी दादी से मिलने के लिए स्टेशन चली जाती और उनके साथ ऐसा कुछ होता ही नहीं। वो कीते से यहाँ से जाने के लिए कहती है। कीते भी कहता है कि हाँ जा रहा हूँ मैं। कीते यहाँ से चला तो जाता है मगर उसे यांगसुन के लिए बहुत बुरा लग रहा था और अगली सुबह से तो खुद ही जल्दी सात बजे उठ जाता है, जबकि यांगसुन यहाँ पे थी ही नहीं। और रोज सुबह जल्दी उठ के इन मछलियों को खाना भी खिलाने लगता है। तो अब एक दो दिन बीत चुके थे और कीते जानता था फ्यूनरल सेरेमनी अब खत्म हो गई होगी। अब वो बड़ा परेशान था क्योंकि वो रेड कार किसी के मरने में नहीं लेके जा सकता था, इसीलिए अपने दोस्त से उसकी कार लेता है और यांगसन को लेने के लिए चला गया था। मगर वहां जाकर के वो देखता है ड्राइवर सॉन्ग और यांगसन की दोस्त उसे लेने के लिए आ गए हैं। कीते आगे बढ़ ही नहीं पाता है। तो दूसरी तरफ मिस्टर ओ और जुनते ये दोनों बाप बेटे मिलकर के कीते के खिलाफ प्लानिंग कर रहे थे। दूसरी तरफ यांगसुन जब घर लौट के आती है तब ना ही उसका सामान वहीं फेंक के कहती है चलो जाओ यहाँ से, यहाँ वापस आने की तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई, उस दिन तुमने मुझसे इतनी बदतमीजी से बात की थी। मगर यांगसुन कहीं जाने वाली नहीं थी। वो ना ही से कहती है क्या इसी तरीके से मेरी दादी को भी भगाया था यहाँ से। यांगसुन रूम में चली जाती है और वो कीते की कंपनी के उसी कंपटीशन का पोस्टर देख रही थी। खैर तब ना ही आकर के उसे कुछ पैसे देती है और उससे कहती है इसे लो और चली जाओ यहाँ से। यांगसुन कहती है कि जाना तो मैं भी चाहती हूँ और बहुत जल्द यहाँ से जाऊंगी। तब ना ही उसके हाथ में वो कंपटीशन का पोस्टर देख लेती है और उससे कहती है तो अच्छा तुम्हें लगता है कि तुम ये कंपटीशन जीत जाओगी और फिर तुम्हें जो पैसे मिलेंगे उससे तुम चली जाओगी, तो ऐसा कभी नहीं होने वाला है क्योंकि अब मैं भी इस कंपटीशन में पार्ट लूंगी और तुम्हें हरा के दिखाऊंगी। यांगसुन ये चैलेंज एक्सेप्ट करती है मगर ना ही उसे अब इतनी आसानी से जीतने देने वाली नहीं थी। वो यांगसुन से घर के सारे काम कराती है और उससे जाते हुए कहती है इसके बाद मेरा रूम भी अच्छे से साफ कर देना। तो दूसरी तरफ कीते वो अभी भी इन मछलियों का ध्यान रख रहा था और इसके बाद वो नाही के घर कॉल करता है। मिस इंसुंग को लगता है कि ये नाही के बारे में पूछ रहा है, लेकिन यहाँ तो कीते को यांगसुन के बारे में जानना था। तब मिस इंसुंग उसे बताती हैं कि नाही ने उसे बहुत सारे काम पे लगा दिया है, वो उसे चैन लेने ही नहीं दे रही है। कीते फोन पे ही गुस्से में चिल्लाता है, ये पागल लड़की उससे ऐसे काम कैसे करा सकती है। वो कहता है उसे तुरंत यहाँ पे भेजो, यहाँ बहुत सारा काम पड़ा है।
मिस इंसुंग कहती हैं, दोनों एक जैसे ही हैं। खैर यांगसुन जब यहाँ से कीते के घर की तरफ जा रही थी तो उसे उसके चालू मॉम डैड मिलते हैं। आज ही अंकल जी नौटंकी करते हुए आए थे, उस फोटो फ्रेम के पैसे जोड़ करके हम लेके आए हैं, इस चक्कर में हमारी तो हालत ही खस्ता हो चुकी है। यांगसुन को सब पता था कि ये इनकी नौटंकी है। वो इनसे कहती है आपको शर्म भी है, आप ऐसी हरकतें कर रहे हैं, जबकि दादी उनकी डेथ हो चुकी है। ये सुन करके तो इसके पिताजी सदमे में खड़े ही हो जाते हैं और यांगसुन कहती है अब बताइए कि कौन सी टांग में चोट लगी है। खैर ये दादी की मौत की खबर सुन करके कुछ ज़्यादा ही फूट फूट के रोने लगते हैं और फिर यांगसुन से पूछते हैं कि दादी कहाँ पे हैं। यांगसुन बता देती है। आगे जब वो अंदर आती है तो अपनी मछलियों को देख रही थी और दूर से कीते उसे देख करके खुश था। मगर तब वो यांगसुन से कहता है इतनी देर क्यों लगा दी यहाँ पे आने में। यांगसुन उसकी मॉम डैड का फोटो टांग करके कहती है कि मैं इसे ठीक कराने के लिए गई थी। तब कीते कहता है मुझे नहीं पता, जब मैं बुलाऊं तुरंत यहाँ आ जाया करो। यांगसुन कहती है हाँ बताओ कि किस लिए बुलाया है, मुझे क्या काम करना है। तब कीते कहता है क्या तुम्हें पता नहीं है कि तुम्हें क्या करना है, तो एक काम करो चुपचाप यहाँ पे बैठ जाओ और मैं बाहर जा रहा हूँ, और तब तक यहाँ बैठ करके सोचो कि तुम्हें क्या काम करना है, लेकिन मेरे वापस आने तक यहाँ से हिलना भी मत। यांगसुन कहती है बुलाया तो ऐसे था, पता नहीं जैसे कौन सा पहाड़ टूट गया हो। खैर कीते तो सुपरमार्केट चला गया था कुछ खाने का सामान लाने के लिए। अब जब वो वापस आता है तब देखता है यांगसुन वहीं सोफे पे सो गई थी। वो उसे देख के खुश था क्योंकि यांगसुन को आराम करने का पहले मौका ही नहीं मिला था। वो चुपचाप अंदर चला जाता है। तो दूसरी तरफ ना ही वो कंपटीशन में चीटिंग करने के लिए जुनते के पास पहुंच गई थी और उससे पहले ही कंपटीशन जीतने के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन निकलवा लेती है और जुनते से प्रॉमिस भी ले लेती है कि वो किसी को सीक्रेट के बारे में नहीं बताएगा। तब जुनते उससे पूछता है क्या तुम दोबारा से ड्राइविंग नहीं सीखना चाहती हो? ना ही घबरा के कहती है मुझे नहीं लगता कि मुझे उसकी ज़रूरत है। खैर आगे वो कीते के घर बिन बुलाए पहुंच जाती है और वहाँ यांगसुन को सोफे पे सोता देख करके उसे उठाने लगती है कि कैसे महारानियों की तरह यहाँ पे सो रही हो। वो यांगसुन से कहती है क्या तुमने मेरा कमरा साफ किया जो तुम यहाँ पे आ गई? तभी पीछे से कीते आके कहता है कि उसे मैंने ही बुलाया था। तब ना ही कहती है आपको पता भी है ये यहाँ पे सो रही थी। कीते कहता है कि मैं कुछ काम से बाहर गया था, जब आया तो ये यहाँ पे सो रही थी, मुझे नहीं पता था कि क्या करना चाहिए तो मैं ऊपर चला गया। ना ही कहती है क्या करना था, आपको इसकी डांट लगानी थी। मगर कीते तो खुद चाहता था कि यांगसुन आराम कर ले, लेकिन वो ये सबके सामने बोलना नहीं चाहता था, इसलिए वो नाही से कहता है क्या तुम मेरे साथ लंच करना चाहोगी? नाही तो खुशी से पागल ही हो जाती है। कीते उसे बाहर ले जाने लगा था, मगर नाही कह के जाती है ओपा इसे कुछ काम तो दो। तब कीते यांगसुन से कहता है जो काम मैंने तुम्हें पहले दिया था बस वही करना है, यहीं बैठ करके सोचती रहो। खैर इसी के साथ ये वाली पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते बहुत जल्द।